हाय हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back to my channel. आज मैं फिर से आपके लिए लेकर आई हूँ विंटर स्पेशल रेसिपी। आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी corn soup की एक बहुत ही सिंपल यम्मी सी रेसिपी। बहुत फिलिंग ये सूप होता है, बहुत न्यूट्रिशियस होता है। तो जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ये हाफ कॉर्न लिया है और इसको आपको इस तरीके से मैं यहाँ चाकू से निकाल रही हूँ, आप ऐसे भी निकाल सकते हैं या तो आपके पास अगर वो कॉर्न पीलर है तो आप उससे भी इस तरीके से कॉर्न को सारे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कॉर्न को निकाल लिया है और साथ में मैंने ली है ये थोड़ी सी गाजर और थोड़े से आलू। तो सूप बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये पैन को गरम किया है। पैन आपको ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए ताकि ये बटर आपका जले ना। और इसमें मैं डाल रही हूँ बस बहुत थोड़े से आलू, चार से पाँच पीसेस लिए हैं मैंने छोटे-छोटे, और हाफ गाजर डाली है मैंने इसमें। तो दस से बारह पीसेस ये गाजर के हैं। आलू और गाजर डालने से इसका न्यूट्रिशन और बढ़ता है और सूप में थोड़ी थिकनेस आती है और इसका टेस्ट भी बहुत बढ़ जाता है। तो यहाँ पर मैं इसको एक से दो मिनट के लिए फ्राई करूँगी और इसमें मैंने ये वन टीस्पून बटर और डाला है। आपको ध्यान रखना है गैस आपको धीरे ही रखनी है। और बटर डालने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ ये कॉर्न जो हमने छील कर रखे थे। और इसके बाद आपको इसको अच्छे से फ्राई करना है। फ्राई करने से मेरा मतलब ये है कि इसको यहाँ पर थोड़ी देर कुक करना है। कितनी देर तक कुक करना है, जितनी देर में ये जो कॉर्न है ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं, इससे बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगेगी, आपको खुद पता चल जाएगा। और ये जो कॉर्न है ये इस तरीके से पॉपअप होने लगेंगे। तो यहाँ पर ये जो कॉर्न है ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसको बहुत ज़्यादा अभी आपको कुक नहीं करना है, बस थोड़ी देर तक आपको इसको फ्राई करना है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। पानी आप एक ग्लास डेढ़ ग्लास जितना भी हो आप डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और साथ में मैंने डाला है इसमें ये हाफ टी स्पून नमक। नमक डालने से क्या होगा कि ये जो सारी सब्जियां हैं ये अच्छे से और जल्दी कुक हो जाएंगी। तो यहाँ पर मैंने इसको ढक्कन लगाकर कुक करना शुरू कर दिया है। दस से पंद्रह मिनट में ये जो कॉर्न और ये जो सारी सब्जियाँ हैं ये अच्छे से पक जाएंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो आलू है ये बहुत अच्छे से अब गल चुके हैं और ये कुक हो चुके हैं। मैं इसको यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए बहुत अच्छे से टूट रहा है, मतलब ये रेडी है। अब हमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद मैं इसको डाल रही हूँ इस ब्लेंडर में। तो अब यहाँ पर इसे ब्लेंड करके एक इसका एक स्मूथ मिक्सचर रेडी कर लेना है। पानी की ज़रूरत लगे तो आप ब्लेंडिंग के टाइम पानी भी डाल सकते हैं। तो ब्लेंड करने के बाद मैंने इसको डायरेक्टली छान लिया है पैन में। छानने से क्या होगा, ये जो कॉर्न का ऊपर का छिलका होता है ये थोड़ा सा हार्ड होता है, तो इस तरीके से छानने से वो सारा रिमूव हो जाएगा और नीचे आपको मिलेगा बिल्कुल स्मूथ मिक्सचर। तो ये जो कॉर्न है अब हमें इसे बिल्कुल धीमी आंच में पकाना है। फ्लेवर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ कुटी हुई काली मिर्च और साथ में मैंने डाला है ये सौंठ यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, ठंड में ये बहुत फ़ायदा करती है। और काली मिर्च अगर आपको नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इसको थोड़ी देर तक और पकाना है। बाई चांस नमक इसमें कम लगे तो आप और डाल सकते हैं। पाँच से दस मिनट में जो सूप है इसका कलर चेंज हो जाएगा और ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा। कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जैसी भी आपको पसंद हो।
तो ये जो सूप है ये बिल्कुल रेडी है, इससे ज़्यादा आपको इसको नहीं पकाना है। और इसको आप लूकवार्म सर्व करिए, ये बहुत अच्छा लगता है। और बाई चांस अगर ये सूप बच जाता है, आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं दो से तीन दिन तक के लिए और इसको गर्म करके सर्व कर सकते हैं। और सूप के साथ आप दे सकते हैं ब्रेड या बटर या फिर ब्रेड को इस तरीके से सूप में डिप करके बच्चे को एज अ फिंगर फूड भी दे सकते हैं। ब्रेड के साथ ये कंप्लीट मील हो जाती है। और आप चाहें तो आप थोड़ा सा ऊपर से क्रीम भी डाल सकते हैं। क्रीम डालने से इसका फ्लेवर और बढ़ जाएगा, ये और क्रीमी हो जाएगा। आई होप ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लोगों के साथ शेयर करिए। इसी तरह चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। जल्दी मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।